अहिन सातीर्थ प्रनेता जै जै हो भारत गोरव रास्ट्रसंद प्रमुख सागर स्वर्णिन स्वर्ण जयंति का आउसर ये महान है निलकर हम मनाएंगे गुर्वर देश की शान है प्रमुख सागर जै हो गुर्वर प्रमुख सागर जै हो गुर्वर इसकारीक्रम के आयूचक है श्री दिगंबर जैन पंचायत गुवाटी असंद श्री सूकमल जी श्री मती सुशीला देवी श्री धर्म चंद जी श्री मती प्रेम देवी तनेश दिव्यांशी सेठी जैन धर्म अजैनगर विजैनगर काम रूप असंद कश्ट आने के बाद मालम पड़ता है यह लगता है बगवान मौत दे देना लेकिन वीमारी मत देना कश्ट नहीं आता है तब तक उसे लगता है कि छोटे सा अगर गैस प्रॉबलम भी हो जाए ना तो दुनिया इधर सोधर हो जाती है लेकिन उस वक्त समत भाव रखना उस वक्त ममत भाव छोड़ना उस वक्त अपने आपका चिंतन मनन करना यह दुल्लव है इसको समझना है होगा लेकिन उसे सयम के साथ पाल करें ख्याल करो आरत ध्यान है अगर उसी उसी में लगे हैं थोड़ी थोड़ी और एक बात का हमेसा ख्याल लगना जो लोग बनावटी बीमार होते हैं जो लोग आठीवी सल बीमार होते हैं जो लोग काम चोर मतलब काम से बचने के लिए बीमार होते हैं व हैं तो गहते हम बीमार हैं ना वो आटीपीचल क्या लगाते एकजाम के समय पर मेडिकल लगा देते कि हम बीमार थे इसलिए एकजाम देने नहीं आ दीर सकते हैं अकई वार तो बच्छे लोग नई स्कूल जाना हैं तक तो टीचर को बीमार कर देंगी कि और विचार करके रखना कहीं पढ़ाई लिखाई नहीं करना है है ना तो बीमार कहीं साधना नहीं करना है तो बीमार तो जो बनावटी बीमारी है अगर वो तुमने बनना करना शुरू किया तो जब रियल की बीमारी आएगी तो निकलना बहुत मुश्किल होगा क्यों कि लोग क का मतलब समझने का प्रियास करना कि आप निदानबंद करते हैं तो आपकी साधना आपका पुन आपका सब कुछ बैवाव यहीं का यहीं सीमित ले जाएगा निदानबंद तीन प्रकार का है इस्टवियोग अनिश्चन योग प्रिजा चिंतन और निदानबंद यह आर्थ द निदानबंद का मतलब क्या है प्रिस्ट निदानबंद का मतलब है हे भगवान मैंने आपकी पूजा करी मैंने आपकी भक्ति करी मैंने इतना तप किया मैं इतना सैयम किया मुझे इसका फल मिलना चाहिए प्रिस्ट निदानबंद है यह भगवान अगले जनम में हमें फिर सयम मिले, अगले जन्म में फैल जैनकुल मिले, अगले जन्म में फिर हमें एतना धन मिले कि हम पूजा पाट करें, इतने हमें अगले जन्म में ऐसा मन मिले कि मैं दूसरों की सेवा कर सकूँ अगले जन्म में मुझे बहुत कुछ अच्छा ही मिले अच्छा तन अच्छा मन अच्छा धन मिले जैसे हम अपना कल्यान कर सकें और दूसरों का भी कल्यान हो सकें यह प्रिसस्त निदानवन्द है अच्छे की भावना अच्छे की इच्छा रखना प्रिसस्त निदानवन्द है लेकिन यह भी आर्थ द्या ये बगवन इसने मेरे साथ गलत बेवार किया इसके साथ भी गलत बेवार होना चाहिए ये आपरिसस्त निदान बंद है कि हमारे मन में बदले की भावना आ रही है हम दूसरे से बदले का भाव रख रहे हैं ये आपरिसस्त निदान बंद है और यह आपने सरस्त निदान बंद किस लिश्या तुम्हें नरक्यों लेके जाएगा तीसरा निदान बंद है भोग करत निदान बंद का मतलब इतना ही है यह बगबन मेरी पूजा पाठ मेरी स्वाध्याय मेरा सयम मेरा तप अगर सही है तो मुझे अगले जनम में अच्छा अच्छा मकान मिले भोगने की सामगरी मिले खाने पीने के अच्छी सामगरी मिले संसार की सामगरियां मिले और हम बहुत ऐस और आराम से रहें तो ख्याल करना यह भोग करत निदान बंद है और यह भोग करत निदान बंद संसार को ही बढ़ाने बाला है संसार को ही देने तीनों निदान बंद किसने किये प्रिसस्त निदान बंद प्रिसस्त निदान बंद वो मेड़क कर लेता है और भगवान की भक्ती करने जाता है रास्ते में मरन भी हो जाता है तो देव बन जाता है ये भगवान की भक्ती करना अप्रिसस्त निदान बंद है अप्रिसस्त निदान बंद किस ने किया कंस के जीवने ख्यार करके रखना कंस अप्रिसस्त निदान बंद कर लिता है मुनिराश थे कंस आहर नहीं दिया राजा ने तीन बार मासोब वासी थे तीन बार आए और गए उनका आहार नहीं हो पाया मरन हो गया उन्होंने निदान बंद कर लिया कि मैं मरकर ऐसे राजा के यहां जनब लूँ इसको सबक सिखाऊंगा तो वो कंस ने उगर सेन को जेल में डलवा दिया वो कंस आप्रिसस्त निदान बंद के कारण से कंस बन गया बदले की भावना थी इस्ट वियोग अनिस संयोग पीड़ा चिंतन और निदान मन यह किष्ण लेश्या वाला विक्ती ही कर रहा है मन में धालना बनाना किष्ण लेश्या का ब्याख्यान किष्ण छे लेश्याओं से पुरा संसार जी रहा है और रोद ध्यान हिंसानन मिर्सानन चौर्यानन परिग्रानन हिंसा में आनंद मनाना हिंसा हो जाना एक बात अलग है लेकिं हिंसा में खुशी मनाना यह दूसरी बात है चार प्रकार की हिंसा है आरंबी हिंसा संकल्पी हिंसा उद्योगी हिंसा और बिरोधी हिंसा आप बिचार करके रगना आरंबी हिंसा का आपका त्याग नहीं कराया आचारोने उद्योगी हिंसा का आपका त्याग नहीं कराया आचारोने बिरोधी हिंसा का त्याग नहीं कराया आचारोने केवल और केवल संकल्पी हिंसा का त्याक कराया कि संकल्पूरुबा किसी जीव को मारना मत केवल संकल्पूरुपी हिंसा का त्याक कराया अगर उससे बच गए तो आप अहिंसकी हो ख्याल करो हिंसा में, अरम में, बिरूद में अब कोई तुम्हें बिरूत करने आया और तुमने आप बिचार करना कभी आपको लगता होगा कि जहन ब्यक्ति राजा बन सकता कि नहीं बन सकता राजा ही जहन था और मैं हमेशा कहता हूँ जहन धरम राजाओं का ही धरम है सारे राजा माराजाओं को देखो पहले जहन होती थी बड़ी हिंसा होती थी लोग मानने के लिए आएं जगरने के लिए आएं तो वो तलवार भी उठाते थे बंदूग भी उठाते थे सब कुछ करते थे लेकिन चल के नहीं सामने वाला कर कुछ बोलता था तो फिर उसका भुरूत का जवाब देते थे और आश्चर की वाद तो ये कि भुरूत का जवाब देने के बाद भी वो हिंसक नहीं थी वो अहिंसा बिरत का ही पालन कर रहे थे लड़ाई लड़ते हुए भरचकरवती भी अहिंसक हैं ख्याल करो कितनी इद्ध लड़े छाएक सम्मेदेश्टी राम ने इद्ध नहीं लड़ा खूब लड़े इद्ध लेकिन फिर भी अहिंसक ही थे क्योंकि उन्होंने संकल्प नहीं किया मानने का और आप इसके बचेंगे तो रौद ध्यान से बचेंगे हिंसा नन, मिरसा नन, जूट बत बोलो संसार में सब का विश्वास करना लेकिन जूट बोलने वाले का कभी विश्वास ने करना जूटा बैक्ती सबसे खतनाका अंसान है वो पता नहीं कब कब क्या बोले और तुम बोलोग यह सही बोला है लेकिन वो किया थे कि मैं तो जूट बोलने की आदत है मेरी तो खतना खानी तो ख्याल करना मिरसाना लेकिन मैं आपसी कहना चाहूंगा कि अगर जूट बुल जाए कभी जूट किसी के मादन से बुल जाए वो जूट बोलने के बाद खुसी नहीं मनाना जूट कहो चाल फरीवी कहो ठगी कहो उसके बाद खुसी का एसास नहीं करना खुसी नहीं मनाना तो रौद ध्यान से बज़ जाओगे अन्नाता रौध ध्यान में अपड़े रहो है, हिंसाननदी, मिरसाननदी, चोर्यननदी, बिना चोरी की बेपार नहीं चलता है, कहीं से LTS, कहीं इंकंटेक्स, कहीं कोई विसा, GST, कहीं कोज, कहीं कोज, बहुत सारी लगा रखिये हो, कहीं न कहीं से तो पकड़े जाओगे, लेकिन ख्याल करना, चोरी हो जाए, किसी का सामान यहां से उठा कर वहां रख दिया, या कुछ ऐसा कुछ हो गया, तो उसमें भी आप खुसी नहीं मनाएं, प्रसनता ना मनाएं, तो आप रौद ध्यान से बन जाओगे, हिंसानन्द, मिरसानन्द, चोर्यन्द और परिग् है, उसकी आवास सुरो, उसका भी समय ही है, आप विचार करके रखना, परिग्रे जितना कम होगा, उतना आपको आनन्द आएगा, लेकिन आचार कह रहे हैं, जो कम भी किया, उसमें भी आनन्द नहीं मनाना, वो भी तो यहीं देने वाला है, वो कुछ साथ जाने वाला नह कितना भी तुम कर लेना, वो एक धागा भी हमेजा कहते हैं न, चाहिए जोल लो हीरे, जोल लो कितने भी हीरे और मौती, बस एक बात का ख्याल रखना, कफन में जैम नहीं होती, एक भी कफन में जैम बनी क्या, दो यह बस्त्र ऐसे हैं, एक जनम का और यह मरण का, जिन में जैम नहीं है, आप बिचार करना, बच्चे को बच्चमने लगोटी पेनाते हैं जब जन्म लेता है, उसमें जैम नहीं होती है और जब आदी मरता है तो उसे कफन पेनाते हैं, उसमें भी जैम नहीं होती है, दोनों ही एक से हैं तो हम इतना ही बिचार करें परिग्रे जो है पहले कम करें और कम भी जो किया है उसमें खुसी मत मनाओ आनन मत मनाओ वो तो तुमारे ही है ना अपने बस्तू में क्या आनन मनाना और वो है तो तुमारा नहीं लेकिन हमने मान रखा है क्योंकि हमारी धालनाएं पहले से ऐसी जन्मों जन्मों से बनी हुई है कि यह सब मेरा है यह सब मेरा है ऐसी धालनाएं जो बनी हैं उन्हें कम करने का फ्रयास करो तो हम रोद ध्यान से बचेंगे आचार के रहे हैं आर्त रोद सदा क्रोधी हमीशा बात बात पर क्रोध बात बात पर उनके गुस्सा बात बात पर चिर्चड़ापन बात बात पर उनको जुमन में क्रोध का भाव आता है वो भी किस लिस्य वाला है और मासर भाव, इर्षा का भाव, हम इर्षा, हम दूस्रों की बढ़ती को देख कर, प्रिसनता होना चाहिए, खुसी होना चाहिए, लेकर हम इर्षा का भाव कर रहे हैं, उसके साथ गिलानी का भाव कर रहे हैं, उसके साथ मन में गलत भाव ला रहे हैं, तो एह हमारे नरक मे कारण है और किस लिस्या में कारण किस लिस्या वाला इसालू होगा किस लिस्या वाला क्रोधी होगा किस लिस्या वाला धरम वर्जिता धरम से रहेत होगा धरम वर्जिता का मतलब है धरम करम चलता रहे वो उसे इसमें इंट्रेस्ट नहीं आएगा पूजा पार्ट में नहीं तो बो सवकिष लिस्या वाला है इसलिए धर्म से आप धर्मात्मा बनने का प्रयास करें हैं धर्म के मरम को समझने का प्रयास करें धर्म का मरम भाय में नहीं है अंतरंग में बस्तु स्वाव उतम बस्तु का जो स्वाव है वो इधर्म है उस स्वाव को समझने का प्रयास करो ख्याल करो आचारियां के रहे हैं कि निर्देई दया हीन हो किसल लेस्या वाली का वाई डोटा चल ला है अब आप देख लेना जिसके अंदर दया भाव नहीं है करुना भाव नहीं है प्रेम भाव नहीं है बासल भाव नहीं है तो उसका किसल लेस्या ही चल लए है दया कि मैं जीते जीते उसको छोड़ूंगा ही नहीं मर जाओंगा तो भी उसे भूत बनके सताओंगा अगर तुम्हारी बैर की गांट किसी से बंदी हुई है और छे महीने से जादा तुम उसे बोल चाल नहीं कर रहे हो या उससे तुम देखना पसंद नहीं करते हो तो समझ के र नरक और तिरेंच गती को प्राप्त होने वाला है तो हमें इन से बचना चाहिए किस लेस्या जीवन को खराब करती है किस नाम ही काला है और तो हमारे पढ़नाम भी काले करता है और किस लेस्या की बहुलता नरक में मिलती है पहले नरक से लेकर चोथे नरक तक किस लेस्या वाला ही जीव लेता है समय दिश्टी इन लेस्याओं से बचता है अपने पढ़नामों को देखता है अपने पढ़नामों को अच्छा बनाने का प्रयास करता है कसाई और योग से दोनों से लेस्याओं होती है इन लेस्याओं से बचना है तो अपने आवा मंदल को अच्छा र भीकास भी होगा ख्याल करो वेपारी बर्ग यहां बैठे हैं दुकान पे तुमारे कोई कस्टमर आए और तुम गुस्य में बात करो तो आभा मंडल क्या तुमारा आभा मंडल तो जो है वो कस्टमर भगी जाएगा दोवारा आएगा ने यह महलाएं यहां बैठी हैं अगर आइघ करहें घर में बताती के आने से घुठ से बात करें वह अहिंगे हा निव यह कर दो आए जाने तो फिर जाएंगे देवी जी सोच उसके बाद चाएंगे और तो प्यार से बात करों और से भागी गोज़ा दो रोज जाएंगे रोज अभी समये नहेंगे तो आप सोचते हैं, हमेशा खुस रहते हैं तो आवा मंदल अच्छा है तो आपको अच्छा लगता है और बास्तम में, रियल में अभी क्रोट करने लग जाए ना गुस्सा करे ना, सब भग जाएंगे जितने भी हैं, सब दूर के दूर रवाना हो जाए तो अपना ओरा अच्छा करो किस लेस्या का ओरा नहीं करना क्योंकि हमारा जीवन का वाईडोटा हमारे जीवन की कुंडली इस छे बातों, साथ बातों में उन्होंने पूरी कर देंगे तो छे लेस्याओं के बाद दम से आज मैंने आप से चचचा किस लेस्या के संबन में की आर्थ ध्यान से बचना है नहीं होने देना है आर्थ ध्यान, रौद ध्यान से बचना है बात बात पर चिर्चिर नहीं करना है क्रोध का सुभाव कम करना है क्योंकि क्रोध खतम नहीं कर सकती हो लेकिन कम कर सकती हो और एक बात को क्रोत को काट कर निकल सकती हो मास्सा इर्षा का भाव कम करें धर्म से जो बिमक हो रहे हो धर्म के समुक होने का प्रियास करें निर्देई किता का भाव ना रखें बैर की गांठ ना बादें तबी तुम सज्जन प्रुष कहलाओगे किस लिए सासी बचोगे और आगे के जीवन को समझने का प्रियास करोगे आज इतना ही ओम नमा जैकुरते विजय नगर कामरूप असम अहिन सातीर्थ प्रनेता जै जै हो भारत गोरव रास्ट संद प्रमुक्र सागर स्वर्णिन स्वर्ण जैंति का आउसर ये महान है मिलकर हम मनाएंगे दुर्वर देश की शान है प्रमुक्र सागर जै हो गुर्वर प्रमुक्र सागर जै हो गुर्वर